स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे purchase of debentures in open market. Previous lecture के अंदर हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि कंपनी किस किस तरह से रिडम्पशन करती है, किस तरह से इशुएंस करती है। प्रीवियस लेक्चर के अंदर हम लोगों ने ये बात की कि कंपनी जो जब रिडम्पशन करेगी तो कंपनी या तो पार के ऊपर रिडम्पशन कर रही होगी या फिर प्रीमियम पे रिडम्पशन कर रही होगी। वहाँ पे हम लोगों ने डिस्काउंट को ये अज्यूम किया कि कंपनी डिस्काउंट के ऊपर रिडम्पशन नहीं कर रही होती। आज के टॉपिक के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे कि कंपनी डिस्काउंट पे किस तरह से रिडम्पशन कर सकती है। तो ये हमारा टॉपिक है डिबेंचर की रिडम्पशन इन open market. तो अब अगर हम लोग बात करें, कंपनी दो तरह से आपके पास रिडम्पशन कर सकती है, या तो by call, second option company के पास क्या होता है, by purchasing debentures in open market. ये दो ऑप्शन होते हैं कंपनी के पास। अब इस चीज़ को हम लोग अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं टाइमलाइन की मदद से। अज्यूम कर लें वन वन ट्वेंटी वन है, ये आपके पास डिबेंचर कंपनी इशू कर रही है इकतीस बारह थर्टी तक, दस साल के लिए debentures इशू किए कंपनी ने। अब यहाँ पे इस पॉइंट के ऊपर आके जब कंपनी रिडम्पशन करेगी तो यहाँ कंपनी के पास दो ही ऑप्शन है, या तो पार के ऊपर करेगी या फिर प्रीमियम के ऊपर करेगी। अब कंपनी क्या करती है, अब यहाँ पे जिस भी इन्वेस्टर ने debentures परचेज़ किए होंगे वो अगर उसने एट the end जाके हंड्रेड फेस वैल्यू का डिबेंचर है उसके अगेंस्ट हंड्रेड अमाउंट वसूल करनी है या greater than hundred one ten assume कर लें वसूल करनी है, तो उसके लिए जो डिबेंचर होल्डर है उसको दस साल तक वेट करना पड़ेगा, या आप ये कह रहे हैं कि थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक जो है उसको वेट करना पड़ेगा ट्वेंटी थर्टी तक। अब यहाँ पे कंपनी ऐलान कर देती है कि कंपनी आफ्टर ट्वेंटी सिक्स डिबेंचर परचेज़ करना शुरू कर देती है। अब यहाँ पे एक ऑप्शन हो सकता है कि डिबेंचर होल्डर को अगर इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जाके ज़रूरत पड़ जाती है कैश की, तो वो डिबेंचर किस तरह से सेल कर सकता है। अब यहाँ पे तो एट that time वो कंपनी को भी नहीं कह सकता कि कंपनी आपकी डिबेंचर परचेज़ कर ले, तो उसके पास एक ऑप्शन है, वो स्टॉक मार्केट के अंदर जाएगा, वहाँ पे जाके किसी सेकंड पर्सन को अपने डिबेंचर इस, जो है वो सेल करेगा और अपनी अमाउंट वसूल कर लेगा। अब मार्केट के अंदर एट that time शायद उसको हंड्रेड वाला डिबेंचर उसके अगेंस्ट हंड्रेड मिल जाए, शायद वन टेन मिल जाए, या शायद लेस देन हंड्रेड उसको अमाउंट वो मिल रही हो। तो यहाँ पे इस पॉइंट ऑफ टाइम के बाद ट्वेंटी सिक्स में यहाँ पे आप पे कंपनी ऐलान कर देती है, अनाउंस कर देती है कि कंपनी मार्केट से अपने डिबेंचर जो है वो परचेज़ करेगी। तो यहाँ पे अब कंपनी लोगों को बता रही है कि इस टाइम के बाद कंपनी debentures एक्सेप्ट कर लेगी। तो यहाँ पे आप ये भी नहीं कह सकते, कोई भी डिबेंचर होल्डर क्लेम नहीं कर सकता कि कंपनी गलत कर रही है, क्योंकि कंपनी ये सारे का सारा काम क्या कर रही है, अनाउंस करके कर रही। तो अब आफ्टर ट्वेंटी सिक्स इस टाइम पीरियड के अंदर अगर कोई भी डिबेंचर होल्डर जाके इशू करता है मार्केट के अंदर अपने जो डिबेंचर है जो उसने कंपनी से बाय किए हुए थे वो सेल करने की कोशिश करता है, तो यहाँ पे at that point of time company उससे डिस्काउंट के ऊपर रिडम्पशन करेगी। मतलब वो डिबेंचर जो हंड्रेड वाला है शायद उसको नाइन्टी का दे, नाइन्टी फाइव का दे या नाइन्टी नाइन का दे, एट that time company उससे वो जो डिबेंचर है वो रिडीम करेगी डिस्काउंट के ऊपर। तो यहाँ पे आ, ये एक सिनेरियो हो सकता है कि जब कंपनी अपने ही डिबेंचर मार्केट से जाके ऐलान करके अनाउंस करके परचेज़ कर रही है, तो उसको हम लोग नाम दे देते हैं परचेजिंग ऑफ OwnDebentures. अब वो कंपनी क्या कर रही है, ये वाला मेथड जो है वो कंपनी अडाप्ट कर रही है by purchasing own debentures in open market. तो वो अगर इस तरह का सिनेरियो होता है तो एट that time company अपने पास उसकी एंट्री क्या रिकॉर्ड करेगी। जब कंपनी ओन डिबेंचर परचेज़ करेगी तो वो अपने पास ओन डिबेंचर अकाउंट जो है उसको क्या कर देगी, डेबिट कर देगी, और उसके अगेंस्ट कंपनी ने बैंक के थ्रू पे करना है तो बैंक अकाउंट यहाँ पे कंपनी उसको क्या कर देगी, डेब क्रेडिट कर देगी। अब वो 90 का कंपनी जो है वो डिबेंचर परचेज़ कर रही है, जितने का भी परचेज़ कर रही है, मतलब वो यहाँ पे कंपनी उसको अपने पास रिकॉर्ड कर देगी। उसके बाद आपके पास जो कंपनी ने ये एंट्री कर दी, कंपनी जब इसको अब रिडीम करेगी, रिडम्पशन होगी, तो रिडम्पशन की एंट्री कंपनी क्या करेगी, डिबेंचर अकाउंट कंपनी यहाँ पे क्या कर देगी, डेबिट। अब कंपनी जब रिडम्पशन करेगी तो 100 का डिबेंचर आपके पास यहाँ पे 100 ही आएगा क्योंकि फेस वैल्यू उसके पास 100 है। उसके बाद ओन डिबेंचर अकाउंट कंपनी ख़त्म कर रही है, वो रिडीम कर रही है, ओन डिबेंचर अकाउंट यहाँ पे आपके पास क्या आ जाएगा, क्रेडिट पे कितने के साथ कंपनी परचेज कितने का किया था, 90 का। तो यहाँ पे 10 रुपीज़ कंपनी को बेनिफिट हो रहा है profit on redemption. Profit on redemption company ने यहाँ पे इसको अपने पास रिकॉर्ड कर लिया। At the time of closing ये प्रॉफिट जो है कंपनी किसको चार्ज कर देगी, कैपिटल रिजर्व को। तो उसकी एंट्री कंपनी अपने पास क्या कर रही होगी, profit on redemption account company उसको अपने पास डेबिट करेगी और इसको चार्ज कर देगी कैपिटल रिजर्व को, कितनी अमाउंट के साथ, रुपीस 10 के साथ। तो ये आपके पास सिंपल एंट्रीज कंपनी परफॉर्म करेगी जब कंपनी डिबेंचर परचेज़ करेगी। अब जब कंपनी ओन डिबेंचर परचेज़ करेगी तो उसकी एंट्री आपके पास ये, जब कंपनी उसको रिडम्पशन कर देगी, जब कैंसिल कर देगी, कैंसलेशन हो जाएगी एंड उस डिबेंचर की, तो at the time of cancellation company उसकी एंट्री अपने पास क्या कर रही होगी, दिस वन, और जो भी प्रॉफिट होगा वो कैपिटल रिजर्व को कंपनी चार्ज कर रही होगी। तो ये एक सिनेरियो हो सकता है, एक सिचुएशन हो सकती है जिसमें कंपनी डिस्काउंट के ऊपर भी रिडेम्पशन कर रही होती है। होप सो ये चीज़ आपको क्लियर होगी।